नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel SB medicine में। आज हम बात करने वाले हैं calapure a lotion के बारे में। इसके क्या क्या यूजेज हैं, बेनिफिट्स हैं, प्रिकॉशन हैं, आपको क्या क्या साइड इफेक्ट हो सकते हैं, जानकारी के लिए इस video को पूरा जरूर देखें। और अगर आपने अभी तक इस यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसे सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को जरूर दबाएं ताकि आपको हर video की नोटिफिकेशन मिलती रहे। Calapure A lotion life star Mankind pharma का बेस्ट क्वालिटी प्रोडक्ट है, जिसकी प्राइस होती है एक सौ दस रुपये पर पैक। ये पचास एम एल के पैक में होता है, जिसका कंटेंट्स होता है purified water, aloe vera gel, light liquid paraffin, calamine glycerine और भी काफ़ी इंग्रेडिएंट हैं इसमें। इसका यूज़ आप डॉक्टर की सलाह के अनुसार करें तो ज़्यादा बेहतर रहेगा। ये लोशन आपको डॉक्टर के प्रिस्क्राइब पे सभी मेडिकल स्टोर पे मिल जाएगा। Calapure A lotion antiseptic और एंटी प्यूरिटिक है। इसका, इस लोशन का use skin allergy, eczema, rash, chicken pox यानी छोटी माता और सनबर्न यानी धूप की वजह से जो आपको काली काली स्किन में हो जाती है आपकी, उसके उपचार में कहते हैं। अगर आपको खुजली और जलन हो रही है, स्किन पर किसी भी तरह का इन्फेक्शन हो गया है, आपको ड्राई स्किन है, तब भी ये ड्राई स्किन में काफ़ी एक तरह का मॉइस्चराइजर की तरह काम करता है। आपको मुहासे हो गए हैं, दाग धब्बे हो गए हैं, स्किन पर सूजन आ गई है, स्किन इरिटेशन है, पित्ती है, आपको किसी छोटे मोटे कीड़े ने काट लिया है, इस वजह से आपकी स्किन पर रेडनेस, जलन और स्वेलिंग आ गए हैं और खुजली चल रहे हैं, तब भी आपको इसका यूज़ काफ़ी आराम दिलाएगा। साथ ही जिन लोगों को पीठ और चेस्ट पर दाने निकल आए हैं या जिनको चिकन पॉक्स की वजह से शरीर पर दाग और फफेले हो गए हैं, तब भी उनको ठीक कर उन दाग को मिटाने में यह काफ़ी हेल्पफुल है। बच्चों को भी अगर डायपर रैशेज हो गए हैं तब भी ये काफ़ी इफेक्टिव है। साथ ही आपको हाइव्स हैं, फ्ली नाम के कीड़े की वजह से आपको एलर्जी हो गए हैं, सूरज की धूप की वजह से स्किन जल गई है और प्रेगनेंसी के दौरान काफ़ी सारी लेडीज़ हैं जिनको इचिंग की समस्या होती रहती है, तो ये उसे भी ठीक करते हैं। और भी अगर आपको सोराइसिस की प्रॉब्लम्स हैं, दांत खाज हो गए हैं, आपको फंगल इन्फेक्शन है, तब ऐसी सभी समस्याओं में ये लोशन आपको डॉक्टर द्वारा प्रिस्क्राइब किया जा सकता है। अब बात कर लेते हैं इसके यूज़ के बारे में। तो इन्फेक्टेड एरिया पर थोड़ी सी मात्रा में आपको हाथ पे लेके जहाँ जहाँ आपको इन्फेक्शन है वहाँ पर हल्के हाथों से मालिश कर लें। अगर आपको एलर्जी नहीं है तब भी आप इसे एक मॉइस्चराइजर के रूप में यूज़ कर सकते हैं। इसे आप कम से कम सात दिन तक यूज़ कर सकते हो। हाँ, अगर आपके डॉक्टर ने इसे ज़्यादा यूज़ करने की सलाह दी है तो फिर आप जैसे आपके डॉक्टर ने कहा है वैसे आप इसका यूज़ कर सकते हो। बात करें अगर इसके साइड इफेक्ट की, तो वैसे तो इसके कोई भी साइड इफेक्ट नहीं होते हैं। अगर आपको कोई भी साइड इफेक्ट नजर आता है तब ऐसे में आप इसका यूज़ बंद करें और अपने डॉक्टर से कंसल्ट करें। तो फ्रेंड्स, उम्मीद है आपको video जरूर पसंद आया होगा। अगर video अच्छा लगा है तो इसे Like करें, Comment करें, Share करें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you.